लोकसभा में अखिलेश यादव का एनडीए सरकार पर प्रहार, कहा सत्ता पर विराजमान है हारी हुई सरकार, पूरा इंडिया समझ गया है कि इंडिया ही प्रो इंडिया है।
कल लोकसभा में हिंदुओं पर दिए गए बयान को लेकर राहुल गांधी ने कहा कि जो कहना था सदन में कह दिया, सच्चाई तो सच्चाई ही रहती है।
संसद में आज की कार्यवाही शुरू होने से पहले एनडीए संसदीय दल की संसद भवन में हुई बैठक। तीसरी बार सरकार बनने पर पीएम Modi का किया गया अभिनंदन। प्रधानमंत्री ने कहा कि सदन के भीतर गरिमा और नियमों का रखना होगा ख्याल।
आज शाम चार से पांच बजे के बीच पीएम Modi लोकसभा में चर्चा पर दे सकते हैं जवाब। राहुल गांधी के हिंदू वाले बयान पर संसद में घमासान के आसार।
हिंदू समाज को लेकर राहुल गांधी के बयान पर BJP ने खोला मोर्चा। मुंबई में पार्टी कार्यकर्ताओं ने पोस्टर और बैनर के जरिए राहुल के खिलाफ जताया आक्रोश।
राहुल गांधी के भाषण के हिस्से को हटाए जाने पर भड़के मल्लिकार्जुन खड़गे, कहा सच्चाई को सहन नहीं करती सरकार, राहुल के बयान को उल्टे तरीके से कर रही है पेश।
राजस्थान के मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा ने हिंदुओं पर राहुल के बयान को बताया नफरत वाला बयान। कहा राहुल गांधी ने अपने भाषण में हिंदुओं का अपमान किया।
लोकसभा में हिंदू समाज पर राहुल गांधी के बयान को लेकर अहमदाबाद में भी आक्रोश, Congress कार्यालय पर हुआ पथराव।
राहुल गांधी के बयान पर जगतगुरु रामभद्राचार्य ने जताई नाराजगी। कहा हिंदू कभी हिंसा नहीं करता, Congress सिखों का कत्लेआम कर चुकी है।
राहुल के बयान पर सीएम पुष्कर सिंह धामी ने कहा उन्हें हमेशा हिंदू समाज का अपमान करने में गर्व महसूस होता है, वो विपक्ष के नेता हैं तो उन्हें गंभीर होना चाहिए।
सदन में दिए गए राहुल के बयान को हटाए जाने पर आम आदमी पार्टी के संजय सिंह ने जताई नाराजगी। कहा राहुल गांधी ने कुछ भी गलत बयान नहीं दिया, चुनाव हार गए तो हिंदुओं को दे रहे हैं गाली।
नेता प्रतिपक्ष के हिंदू वाले बयान पर केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह का भी पलटवार, कहा राहुल गांधी ने भगवान शिव का अपमान किया, संसद में राहुल गांधी ने हिंदुओं को गाली दी।
राहुल गांधी पर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का पलटवार, बोले हिंदू भारत की मूल आत्मा है, राहुल को हिंदुओं से माफी मांगनी चाहिए, गर्व है कि हम हिंदू हैं।
मध्य प्रदेश के इंदौर में राहुल गांधी के खिलाफ BJP कार्यकर्ताओं का गुस्सा भड़का, राहुल का पुतला जलाकर नाराजगी जाहिर की, राहुल पर हिंदू समाज के अपमान का आरोप लगाया।
BJP सांसद संतोष पांडे का राहुल पर पलटवार, कहा राहुल बताएं जम्मू कश्मीर में हमला करने वाले कौन लोग हैं, राहुल ने हिंदुत्व का अपमान किया है।
नेता प्रतिपक्ष के भाषण पर केंद्रीय मंत्री चिराग पासवान का बयान, राहुल गांधी ने भगवान शिव की तस्वीर का जिस तरीके से अनादर किया उसे देशवासी बर्दाश्त नहीं करेंगे।
राहुल गांधी के सदन में भाषण पर BJP सांसद कंगना रनौत ने राहुल गांधी को बताया एक अच्छा स्टैंड अप कॉमेडियन।
हनुमानगढ़ी मंदिर के पुजारी राजूदास बोले, मेरी मांग है कि जब तक राहुल गांधी सदन में माफी न मांग लें तब तक उनको बोलने न दिया जाए, जो वास्तव में हिंसक है।
काराकाट से चुनाव हारने के बाद आर एल एम के राष्ट्रीय अध्यक्ष उपेंद्र कुशवाहा होंगे एन डी ए से राज्यसभा उम्मीदवार। कुशवाहा ने सभी सहयोगी दलों का आभार जताया।
नीट की परीक्षा में गड़बड़ी को लेकर सियासत जारी। केरल के एर्नाकुलम में सी पी I am के युवा संगठन ने जोरदार विरोध किया, सरकार के खिलाफ की नारेबाजी।
कोटा के बाद अब सीकर में भी बढ़ रहे छात्रों की आत्महत्या के मामले। एक दिन में दो छात्रों ने खुदकुशी की। दसवीं के छात्र ने लगाई फांसी। नीट की तैयारी कर रहे छात्र ने भी फांसी लगाकर आत्महत्या की।
राजस्थान में दो हज़ार बाईस में वन रक्षक भर्ती परीक्षा का पेपर हुआ था लीक। बांसवाड़ा में कुछ अभ्यर्थियों को परीक्षा से दो घंटे पहले बताए गए थे सवाल। बारह लोगों के खिलाफ केस दर्ज।
तेज बारिश के चलते जूनागढ़ में सभी नदियां उफान पर, आसपास के गांव में पानी घुसा। सिर्फ जूनागढ़ में कुल उनचास सड़कें बंद, आवाजाही में भारी परेशानी।
गुजरात के भी कई हिस्सों में भारी बारिश। सूरत के पलसाना तहसील में बारिश के चलते चारों तरफ पानी ही पानी। बाढ़ जैसे हालात। बाढ़ प्रभावित इलाकों में एन डी आर एफ की दस टीमें तैनात।
गुजरात के जूनागढ़ में पिछले चौबीस घंटे में हुई मूसलाधार बारिश। एहतियातन आज के लिए स्कूल और कॉलेजेस को बंद किया गया। बारिश के कारण प्रदेश के अट्ठासी गांव में बिजली आपूर्ति बाधित।
भारी बारिश के बाद जूनागढ़ के मतियाना गांव में चारों तरफ पानी ही पानी। खेतों में पानी ने जमाया डेरा, फसलों को नुकसान पहुंचा।
अमरोहा में तीन दिनों से जारी मूसलाधार बारिश के बाद गिरा मकान, आठ साल के बच्चे की मौत, पांच से ज्यादा लोग घायल।
यू पी के बहराइच में सिंचाई विभाग ने बाढ़ से निपटने के लिए शुरू किए पुख्ता इंतजाम। गुजरात से जियो ट्यूब मंगाकर बनाया जा रहा है बांध।
असम की ब्रह्मपुत्र नदी में लगातार बढ़ रहा है पानी। गुवाहाटी और आसपास के इलाकों में लगातार हो रही बारिश से बढ़ रहा है पानी का लेवल।
बिहार में आधा दर्जन पुल के गिरने की घटनाओं पर ग्रामीण कार्य विभाग के मंत्री अशोक चौधरी ने कहा, डेढ़ साल से ये विभाग तेजस्वी के पास था, उनको जवाब देना चाहिए।
पहाड़ों पर जमकर बरस सकते हैं बादल। उत्तराखंड के कुमाऊं रीजन में मौसम विभाग ने अगले चार दिनों के लिए जारी किया रेड अलर्ट। एक से बारह कक्षा तक के बच्चों के स्कूलों में छुट्टी की घोषणा।
पहाड़ों में मानसूनी मानसून की बारिश ने मचाई तबाही। केदार घाटी में बारिश होने से केदारनाथ हाईवे बंद, जिसके चलते गाड़ियों की आवाजाही रोकी गई। मलबे को हटाने का काम जारी।
राजधानी दिल्ली में अगले दो दिनों के लिए ऑरेंज अलर्ट। आज से तेज हो सकती है बारिश। हालांकि कल मौसम विभाग की जानकारी के बावजूद राजधानी में नहीं हुई बारिश।
गुजरात के लोगों पर अगले दो दिन भारी दक्षिण गुजरात और सौराष्ट्र के लिए मौसम विभाग ने अलर्ट जारी किया, यानी कि इन इलाकों में हो सकती है बहुत भारी बारिश।
गुजरात के कई इलाकों में आसमानी आफत ने मचाई तबाही। मूसलाधार बारिश के बाद जूनागढ़ से पोरबंदर जाने वाली सड़क को किया गया बंद। कई इलाके जलमग्न, उनतीस गांवों का संपर्क टूटा।
बारिश के बाद मुंबई के कई इलाकों में भरा पानी। शिवाजी पार्क, दादर और वडाला में सड़कें बनी तालाब, लोगों को आने जाने में हो रही है दिक्कत।
असम के गुवाहाटी में लगातार बारिश से बढ़ी परेशानी। भारी बारिश की वजह से खतरे के निशान के ऊपर पहुंचा ब्रह्मपुत्र नदी का जलस्तर। चौदह से ज्यादा जिलों पर असर।
गोलाघाट में लोगों के लिए बारिश बनी मुसीबत, कई इलाके जलमग्न हुए। पानी में फंसे लोगों को राहत पहुंचाने के लिए प्रशासन ने मोर्चा संभाला, लाखों लोग प्रभावित।
असम के सी एम हेमंत बिस्व शर्मा का दावा, कहा भारी बारिश के बाद आई बाढ़ से राज्य के ढाई लाख लोगों से ज्यादा प्रभावित। आगे आने वाले दिनों में और बिगड़ सकते हैं हालात।
महाराष्ट्र के कोल्हापुर में कलमावाड़ी बांध के पास घूमने गए दो लोग झरने में बहे। जानकारी मिलने के बाद लापता लोगों की तलाश में जुटी इलाके की पुलिस। हादसे के बावजूद लोनावला के बुशी डैम के पास नहीं बरती जा रही कोई भी सावधानी। अभी बड़ी तादाद में लोगों के पहुंचने का सिलसिला जारी। प्रशासन पर लोगों ने लापरवाही का आरोप लगाया।
महाराष्ट्र में भारी बरसात के बाद नदी नालों में पानी बढ़ा। औरंगाबाद में अजंता गुफा के पास सप्तकुंड झरने में उफान।
उत्तर प्रदेश के कानपुर में तेज बारिश के चलते कई इलाकों में हुआ भीषण जलभराव। बारिश की वजह से पानी में कई गाड़ियां फंसी। तेज बारिश ने खोली नगर निगम के तमाम दावों की पोल।
सहारनपुर में भी नगर निगम की पोल खुली। ऑफिसर कॉलोनी हुई जलमग्न। हल्की बारिश में ही इलाके में एक फीट तक भरा पानी, लोगों की परेशानी बढ़ी।
मूसलाधार बारिश से केरल के त्रिशूर में जलप्रहार। वाटरफॉल में बढ़ी पानी की रफ्तार। घूमने पहुंचे लोगों को प्रशासन ने अलर्ट किया। भोपाल में आज यूथ Congress के कार्यकर्ता सत्याग्रह करेंगे। नर्सिंग घोटाले को लेकर सरकार को घेरने की तैयारी। प्रदेश Congress अध्यक्ष जीतू पटवारी भी मौजूद रहेंगे।
महाराष्ट्र विधान परिषद चुनाव में शिवसेना यू बी टी गुट का दबदबा। मुंबई की दोनों सीटों पर शिवसेना यू बी टी उम्मीदवारों की जीत। मुंबई ग्रेजुएट सीट से अनिल परब और मुंबई शिक्षक सीट से जे एम अभ्यंकर की जीत।
चोपड़ा केस में राज्यपाल सी वी आनंद बोस ने राज्य सरकार से रिपोर्ट मांगी। कहा, बंगाल में सरेआम हो रहा है खून खराबा। आरोपी तजीमुल को कोर्ट ने पांच दिन की हिरासत में भेजा।
बिहार के डिप्टी सी एम सम्राट चौधरी आज अयोध्या जाएंगे। कल रामलला के दर्शन कर अपनी पगड़ी उतारकर रामलला को समर्पित करेंगे, फिर अपना मुंडन कराएंगे। इक्कीस महीने पहले लिया था संकल्प।
महाराष्ट्र के नागपुर में दीक्षा भूमि ग्राउंड पर बन रहे अंडरग्राउंड पार्किंग का जोरदार विरोध। बौद्ध धर्म को मानने वाले अनुयायियों ने तोड़फोड़ की, कंस्ट्रक्शन का काम रुकवाया।
महाराष्ट्र के डिप्टी सी एम देवेंद्र फडणवीस ने कहा कि दीक्षा भूमि के विकास की मांग के चलते सरकार ने विकास पैकेज को मंजूरी दी थी। विरोध के चलते अंडरग्राउंड पार्किंग का काम बंद।
बिहार के नालंदा में जे डी यू के कार्यक्रम में बार बालाओं ने ठुमके लगाए। सांसद कौशलेंद्र कुमार की जीत और संजय झा को पार्टी का कार्यकारी अध्यक्ष बनाए जाने की खुशी में कार्यक्रम का आयोजन हुआ।
राजस्थान के अलवर में शहीद अग्निवीर सैनिक के परिजनों को डेढ़ महीने बाद भी नहीं मिला मुआवजा, न ही कोई आश्वासन मिला। नौ मई दो हज़ार चौबीस को श्रीनगर में सर्च ऑपरेशन के दौरान आतंकवादियों ने मारी थी गोली।
महाराष्ट्र के बुल्ढाना में शहीद अग्निवीर योद्धा के परिवार को सरकार से एक करोड़ दस लाख की सहायता राशि मिली। राहुल गांधी ने लोकसभा में सवाल उठाया था, शहीद अक्षय गवते का जिक्र किया था।
शहीद अक्षय गवते के पिता ने कहा, बीमा कंपनी से पचास लाख, केंद्र सरकार से पचास लाख और राज्य सरकार से दस लाख की मिली मदद। अब बेटी के लिए नौकरी की गुहार लगाई।
मानहानि के केस में राहुल गांधी को कोर्ट ने दिया आखिरी मौका। अगली सुनवाई के लिए छब्बीस जुलाई की तारीख तय। साढ़े पांच साल पहले कर्नाटक विधानसभा चुनाव प्रचार के दौरान राहुल ने अमित शाह पर की थी अभद्र टिप्पणी।
केजरीवाल की सी बी आई गिरफ्तारी को चुनौती देने वाली याचिका आज दिल्ली हाईकोर्ट में होगी सुनवाई। केजरीवाल की तरफ से दाखिल की गई थी याचिका।
राउज एवेन्यू कोर्ट ने खारिज की केजरीवाल की याचिका। केजरीवाल ने अपने वकीलों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से अतिरिक्त लीगल मुलाकात के लिए दाखिल की थी अर्जी। कोर्ट ने अर्जी को खारिज किया।
ए एस आई आज कोर्ट में पेश करेगी भोजशाला से जुड़ी सर्वे रिपोर्ट। मध्य प्रदेश हाईकोर्ट की इंदौर बेंच में दाखिल होगी रिपोर्ट। ए एस आई ने सत्ताईस जून को पूरा कर लिया था सर्वे।
भोजशाला को लेकर जैन समाज भी सामने आया। ए एस आई सर्वे में मिल रहे अवशेषों को बताया जैन समाज के गुरुकुल का प्रमाण। वाग्देवी प्रतिमा पर जैन समाज का उल्लेख बताया।
गुरमीत राम रहीम ने जेल से रिहाई के लिए फिर से दाखिल की याचिका। फरलो पर जेल से इक्कीस दिन की रिहाई के लिए पंजाब और हरियाणा हाईकोर्ट में याचिका दायर। याचिका पर आज होगी सुनवाई।
एन आई ए ने इंजीनियर रशीद को सांसद पद की शपथ लेने पर सहमति दी। दिल्ली की पटियाला हाउस कोर्ट आज फैसला सुनाएगी। जम्मू कश्मीर की बारामूला सीट से लोकसभा चुनाव जीते हैं रशीद।
अफजाल अंसारी को गैंगस्टर मामले में मिली चार साल की सजा से जुड़ी याचिकाओं पर सुनवाई आज इलाहाबाद हाईकोर्ट में होगी सुनवाई। अफजाल अंसारी ने सजा के खिलाफ दाखिल की है अर्जी।
माफिया बबलू श्रीवास्तव मामले में आज आएगा कोर्ट का फैसला। इलाहाबाद की जिला अदालत सुनाएगी फैसला। अपहरण और रंगदारी से जुड़े मामले में अदालत का फैसला आज।
स्वाति मालीवाल से मारपीट का मामला, विभव कुमार की याचिका दिल्ली हाईकोर्ट ने सुनवाई के से योग्य माना। कोर्ट ने दिल्ली पुलिस को नोटिस जारी कर जवाब मांगा। विभव ने अपनी गिरफ्तारी को गलत बताया है।
बिहार के शेखपुरा में एक्सिस बैंक में दिन दहाड़े लूट की वारदात। अट्ठाईस लाख रुपए लूटकर फरार हुए बदमाश। बैंक कर्मी और ग्राहकों को बंधक बनाया और लॉकर खुलवाया। लुटेरों की तलाश कर रही है पुलिस।
गाजियाबाद के कविनगर में कार लूट में पुलिस का खुलासा, पुलिस ने कार को बरामद किया। चेतन त्यागी नाम के लुटेरे की गिरफ्तारी, पहले भी कई मामलों में जा चुका है जेल।
उत्तर प्रदेश के हापुड़ में स्कूली छात्रों को तिलक लगाने पर विवाद हुआ। सरकार के आदेश पर स्कूल आने वाले छात्रों का स्वागत कर रहे थे शिक्षक। मुस्लिम छात्रों के परिजनों ने विरोध किया।
महाराष्ट्र के ठाणे में हादसे का शिकार हुई कार सड़क पर धू धू करके जली। अचानक लगी आग से मचा हड़कंप। खोपट इलाके में कार में लगी आग पर काबू पाने के लिए की गई मशक्कत।
हरियाणा के गुरुग्राम में के एम पी एक्सप्रेसवे पर भीषण हादसा। कार और कैंटर की जोरदार टक्कर हुई, सात लोग घायल। पुलिस ने घायलों को पहुंचाया अस्पताल।